हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं Advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे डाइवोर्स पर बात करने वाला हूं। देखिए, डाइवोर्स का केस कई बार ऐसा होता है कि आपकी वाइफ के द्वारा डाला जाता है, कई बार ऐसा होता है कि आपके द्वारा डाला जाता है। अब मेन मुद्दा जो मैं आपको यहाँ बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि यदि डाइवोर्स का केस आपकी वाइफ के द्वारा डाला गया है तो आपको सबसे आसान क्या रहेगा कि आपको क्या करना चाहिए कि आपका डाइवोर्स जल्दी हो जाए, आपको डाइवोर्स जल्दी मिल जाए। अब दोस्तों इसके लिए एक चीज़ आपको समझ के चलनी है, यदि इस चीज़ को आप समझ के चलते हैं तो आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, लेकिन यदि आप इस चीज़ को समझते नहीं हैं तो फिर आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम आएगी और इसके साथ साथ कई सालों तक आपका हैरेसमेंट भी हो जाएगा, क्योंकि जो भी नॉर्मल डाइवोर्स का केस होता है वो कई साल तक कोर्ट में चलता है, कई बार तीन साल, चार साल, पाँच साल भी लोअर कोर्ट में निकल जाते हैं। तो अब इस अवधि को अगर आप घटाना चाहते हैं तो उसका क्या तरीका हो सकता है? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा और यदि अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर ले, ताकि मैं जब भी इस प्रकार की कोई वीडियो लेके आऊँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों पूरे मामले को समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जान लीजिए कि मान लेते हैं कि आपकी वाइफ ने अपनी तरफ से डाइवोर्स का केस फाइल कर दिया। तो सबसे पहले आपको इसकी पिटीशन को अच्छे तरीके से पढ़ना है कि उसमें रेमेडी क्या मांगी गई है। यदि उसमें रेमेडी केवल ये मांगी गई है कि वो डिक्री के लिए क्लेम कर रही है, लेकिन डिक्री के अलावा किसी और चीज़ के लिए क्लेम नहीं किया गया है, तो फिर ऐसे में आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यानी आपको उस डाइवोर्स को कंटेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप भी डाइवोर्स चाहते हैं, वो भी डाइवोर्स मांग रही है। अब आप उसे कंटेस्ट करते हैं तो आपको एडवोकेट भी उसमें नियुक्त करना पड़ेगा, आपको उसमें पैसा, टाइम सब देना पड़ेगा, तब जाके आपको डाइवोर्स मिलेगा और उस प्रक्रिया में बहुत ज़्यादा समय भी लग जाएगा। तो यदि उसने अपनी डाइवोर्स की पिटीशन में आपसे एलिमनी नहीं मांगी है, यानी कि कोई अमाउंट नहीं मांगा है, केवल डाइवोर्स मांगा है, तो आपको उसे कंटेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप लोग घबराते क्यों हो? क्योंकि उसमें एलिगेशन लगे हुए होते हैं कि भाई आपने उसके साथ ऐसा किया, ऐसा किया, ऐसा किया, और आप एक वापस रिप्लाई बना के भेजते हो, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, ऐसा कुछ नहीं किया, ऐसा कुछ नहीं किया। ऐसा करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यदि उसमें आपके ऊपर एलिगेशन लगे भी है तो उन एलिगेशन से आपका कुछ होगा नहीं, क्योंकि वो कोई क्रिमिनल केस नहीं है, वो केवल एक सिविल नेचर का केस है और अगर आपको डाइवोर्स ही मिल जाएगा तो बात ही खत्म हो जाएगी। इसलिए एलिगेशन की परवाह मत कीजिए, बस ये देखिए कि यदि उसमें कोई अमाउंट एलिमनी क्लेम नहीं की गई है तो आप बिल्कुल फ्री हैं, आपको कुछ नहीं करना है, आपको समन मिलेगा, आपको कोई जवाब नहीं देना, कोर्ट नहीं जाना, वकील नहीं करना। और जब आप ऐसा करेंगे तो कुछ ही समय में वो जो केस होगा वो एक्स पार्टी उसके फेवर में हो जाएगा, यानी आपको डाइवोर्स मिल जाएगा। आपको केवल समस्या तभी है जब उसकी डाइवोर्स की पिटीशन में कोई एलिमनी क्लेम की गई हो और आपके हिसाब से वो एलिमनी बहुत ज़्यादा हो। तो ऐसे में यदि आप कंटेस्ट नहीं करेंगे तो हो सकता है कि कोर्ट वो एलिमनी आपके ऊपर लगा दे कि भाई आपको इतना पैसा इसको देना है, तब आपके लिए मुश्किल आ सकती है। तो आपको कंटेस्ट करने की ज़रूरत है।
लेकिन यदि वहाँ पर एलिमनी नहीं है या फिर उसने जो एलिमनी मानी है आप समझते हैं कि वो रीजनेबल है, उतना अमाउंट से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, तो ऐसे केस में आपको कंटेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप कुछ भी मत करिए, अपने घर पर आराम से बैठिए, आपको डाइवोर्स बैठे बैठे मिल जाएगा। तो दोस्तों हमेशा लड़कर ही जीत नहीं मिलती, कई बार दिमाग से भी खेलना पड़ता है, दिमाग से भी चलना पड़ता है। तो यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे चीज़ों में कि कैसे चीज़ें जल्दी और आसानी से सॉल्व हो सकती हैं, तो वही आपके लिए बेहतर होगा। आप जल्द ही इन सारी चीज़ों से निकल करके बाहर आ जाओगे। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की छोटी सी लीगल वीडियो आपको बताने के लिए कि यदि आपके सामने वाली पार्टी ने, यदि आपकी वाइफ ने आपके ऊपर डाइवोर्स डाला है, मन से आप भी डाइवोर्स चाहते हैं, तो आपको आसानी से कैसे मिल सकता है, जिससे आपके पैसे, समय सबकी बचत होगी, आपकी हैरेसमेंट भी बचेगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.